बिग बॉस ओटीटी के विनर एल्विश भाई सांप और सांपों के जहर को सप्लाई करने का काम करते थे, इसलिए वह बुरी तरीके से फंस गए हैं। elvish यादव को अरेस्ट कर लिया गया है। दरअसल elvish यादव को 14 दिनों तक न्यायिक हिरासत में ले लिया गया है। अब पुलिस उनसे 14 दिनों तक पूछताछ करेगी। अभी तो elvish यादव को अरेस्ट हुए एक दिन हुए हैं। elvish यादव ने ये कबूल कर लिया है कि रेव पार्टियों में वह सांप और सांपों का जहर मंगवाते थे और सांप और सांपों के जहर को सप्लाई करते थे। नवंबर में पुलिस ने एक रेव पार्टी में 9 सांप और 20 एमएल सांप के जहर को बरामद किया था, जिसमें से एक कोबरा सांप भी मिला था और इस पार्टी में elvish यादव भी शामिल थे और तभी से elvish यादव बुरी तरीके से फंस गए हैं। elvish यादव का एक वीडियो भी वायरल हुआ था, जिसमें elvish यादव सांप को लिए नजर आ रहे हैं। सांप के जहर को लोग नशे के रूप में इस्तेमाल करते हैं। लोग नशे के इतने आदी हो गए हैं कि उन्होंने सांप के जहर को भी नहीं छोड़ा और ये बहुत ही खतरनाक होता है। elvish यादव अगर गुनाहगार साबित होते हैं तो उन्हें 20 साल की जेल की सजा मिलेगी और उन्हें तगड़ा जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। elvish यादव की एक रात जेल में बीती है और उन्हें खाने में पूड़ी सब्जी और हलवा दिया गया और elvish यादव को जमीन पर ही सोना पड़ा। इस वीडियो में बस इतना ही। आपका इस पर क्या कहना है comment में हमारे साथ शेयर जरूर कीजिए।